लेडी गागा जो के एक famous Hollywood singer और songwriter है साथ वहाँ दस में MTV के एक show में उन्होंने एक real meet से बना हुआ ड्रेस पहना था ये dress completely real meet से बना हुआ था ये dress पहनने के बाद लेडी गागा काफी ही चर्चे में रही थी और आज तक उस dress को एक archive में save करके रखा हुआ है Fact No.14 World First Space Selfie दुनिया के सबसे पहली space selfie जिसने ली थी उसका नाम था Buzz Adeline Buzz Adeline ने 1966 में अपने mobile phone से एक selfie ली थी जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हो इस selfie में आपको पीछे हमारा जो earth है वो clearly नजर आ रहा है officially इस selfie को first space selfie डेक्लेर किया गया Fact No.13 यह image जो आप देख रहे है अपनी स्क्रीन पर यह image है पोलेंड की इस image में आप देख सकते हो कि आपको दो पात नजर आ रहे है एक पात जो है उस पर bicycle बनी हुई है और वो पात जो है वो glow कर रहा है यह पात जो glow हो रहा है इसके अंदर एक substance का यूज किया गया है और इस chemical substance का नाम है फॉस्फर फॉस्फर एक chemical substance है जो 10 hours तक sunlight absorb करता है और रात को फिर emit करता है उसी sunlight को और रोड को glow करने में help करता है पोलेंड गॉर्मेंट के इस फैसले से city को खुबसूरत भी बनाया गया है और bicycle को रात में होने वाले accident को भी कम किया गया है फैक्ट नमबर 12 बिल गेट्स का घर जो है वो पूरी दुनिया में सबसे महंगे घरों में से एक माना जाता है अब ये घर इतना महंगा होने के साथ साथ इसमें कुछ यूनीक चीजे भी है इसकी जो सबसे यूनीक चीज ये है कि ये घर पूरी तरीके से pressure proof है pressure proof होने का ये मतलब है कि इस घर में बिल गेट्स अपने घर के एक कोने में बैट कर ये पता कर सकते है कि उनके घर में कितने लोग है और अगर हम इसमें आने वाले लोगों का वेट रजिस्टर करें तो हम ये भी पता कर सकते हैं कि घर के किस कोने में कौन आदमी खड़ा हुआ है अगर झाले आजिस्टर का व्यूजकरी तो हम याजर का व्यूजकरी खड़ा हुआ है जिसे लाखों रुपे में बेचा गया है इस दुनिया का सबसे महंगा आम माना जाता है ये महंगो जापान के मियाजा की एक गाउं में उगाया जाता है इसलिए इसका नाम मियाजा की महंगो है इसकी खासियत ये है जो कि साइंटिस्ट ने बताया है कि इसे खाने से आखों की रोशनी बढ़ती है और इंटरनेशनल मार्किट में इसकी वैलिव तकरीबन 2.7 लैक्स पर केजी है अब इस मैंगो की वैलिव इतनी होने की वज़ा से जिस कपल ने इसे उगाया था उस कपल ने इस मैंगो के प्रेटेक्शन के लिए 4 गार्ड्स और 6 डॉक्स को हायर किया था उस काम की पहरेदारी के लिए और यही ने मद्या परदेश में उगाया जाने वाला यह मियाजा की मैंगो इंटरनेशनल क्राइटेरिया आफ टेस्टिंग के सभी टेस्ट पार कर चुगा है और इसकी सेलिंग जो है वो लाखों में हुई है आपने देखा होगा हौलिवूड या बॉलिवूड एक्टर हर मरतबा कुछ ऐसा यूनिक करते है जो करने के वैसे वो हमेशा चर्चे में रहते है या उनका फेम बना रहता है हाल है में हौलिवूड एक्टर एंजिलिना जॉली ने एक मैगजिन के कवर पेच के लिए फोटो शूट करवाया इस फोटो शूट में सबसे यूनिक चीज ये थी कि उनका जो जो फोटो शूट है वो रियल बी के साथ हुआ या रियल बीस के साथ उन्होंने एटीन मिनट्स तक फोटो शूट करवाया फैक्ट नमबर नाइन हैरी पॉर्टर मुवी एक समाने के सबसे बेस्ट मुवी मानी जाती है और सभी लोगों ने जादा तर इसे अपने बच्पन में ही देखा होगा इस मुवी का यह जो आप सीन आपके स्क्रीन पर देख रहे है जिसमें यह चाइल्ड एक्टर होमवर्क कर रहे है दरसल एक्चियली में यह अपना रियल होमवर्क कर रहे है हाँ सुनने में थोड़ा अजीब है पर ये real movie में scene के दोरान अपना real homework कर रहे है क्योंकि ऐसा है कि ये जो child actor है ये normally अपनी school तो जाते ही होंगे तो school में उनको जो homework मिला था उनको real shooting के time पर ये homework करवाया गया ताकि ये जो scene है उससे ऐसा create किया जा सके कि ये बिल्कुल realistic लगे इंग्लेंड में knife angel नाम की एक ऐसी मूर्ती है जिसे बनाया गया है तकरीबन एक लाख knife से इस 27 feet long structure को एक खास बात ये है कि इसने स्जीवी knife से बनाया गया है वो knife तकरीबन सभी criminal cases में से जमा की गई है और जादा तर knife इसमें ऐसी है जिसमें अभी भी blood लगे हुए है इस structure को बनाने का ये मकसद था कि young people को aware किया जाए उन्हें समझाया जाए कि violent behavior का harmful effect होता है हमारी community पर कि अधिस्ट हीट डेवरी हेट वर्ग जो की न्यूयोक से है और एक आर्टीस है वह अपने यूनिक रिसर्च की वज़ए से हाली में काफी चर्चे में रही थी उन्होंने स्ट्रीट पर पड़े हुए चुइंगम और सिग्रेट के बर्ड से डियने को आइसोलेट करके लोगों के 3D structure बनाए जी हाँ लोगों के 3D structure मतलब जीच ने वह चुइंगम और वह सिग्रेट बर्ड को यूज किया है उनके 3D faces के structure बनाए है Fact No.6 Mr. Bean Serial तो हमने बच्पन में सभी ने देखा होगा पर क्या आपको पता है कि Mr. Bean जो सीरियल है उसके Only 15 Episode ही है यानि जो हम बच्पन में देखते थे जो हमें इतना लंबा सीरियल लगता था जो कि 15 सीजन के बरावर लगता था पर आज हमें जानकर यह हैरानी होई कि यह जो एपिसोड है यह Only 15 Episode ही है जो हम बार बार वही रिपीट करके देखते थे आप में बैसेंजी डॉब एक ऐसी ब्रीड है डॉब्स की जो कभी भौकते ही नहीं है तो तो कैसे लगे कि यह ब्रॉब्स कमणे वाले डॉब्स पर इसका यह मतलब नहीं है कि इनकी पास कोई आवाज नी उती है चलिम इनकी आवाज होती है जो निकलती है मगर वो आम कुट्थो की जैसी आवाज नहीं होती है यह आवाज थोड़ी सी सुरिली होती है एक सर्वे में ये बताया गिये है कि जहां भी पासवर्ट ग्रेट करना होता है या जहां भी पासवर्ट इंपूट करना होता है वहां तकरीवन दो करोड लोग ऐसे है जिन्होंने अपना पासवर्ट 123456 यानि 126 डिजिट में इंपूट किया हुआ है सबसे ज़ादा सेम पासवर्ट डालने वालों की तादाद 2 करोड ऐसी है और उसके बात ऐसे लोग आते हैं जिनोंने पासवर्ट डाला हुआ है 1 to 9 डिजिट में और 3 डंबर बे सबसे ज़ादा लोग वो है जिनोंने 8 time 1 पासवर्ट डाला हुआ है अलफबेट A जो है वो इंग्लीश का सबसे most common alphabet है जो हर sentence या हर word में commonly use होता है पर कि आपको पता है कि अगर आपको words को अगर alphabet में लिखना है तो आपको 1 से लेकर 999 तक कहीं भी A का use नहीं होगा अगर आपको A का use करना है तो A का use जारे होगा 1000 word में यानि आपको 1 से 999 तक लिखने में A word का इस्तेमाल ही नहीं करना पड़ेगा Fact No.2 जापान जो है टेकनलोजी और इनोवेशन में हमेशा ही दूसरी कंट्री से आगे रहा है हाल ही में जापान ने एक ऐसा record बनाया है जिसे देखकर सभी हैरत मेरे गए जापान ने record बनाया है highest internet speed का जिया highest internet speed जोके 1GB, 2GB, 3GB पर सेकेंड नहीं है वन टेरा बाइट पर सेकेंड भी नहीं है जिया वो है 319, 319 टेरा बाइट पर सेकेंड इतनी speed का record बनाया है जापान ने यानि आप इससे ये अंदजा लगा सकते हो कि आप अपनी एक किलिक से तकरीबन 5 लाख movies को डाउनलोड कर सकते हो ये जो इमेज आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हो ये किसी भी तरह से Photoshop की हूँ इमेज नहीं है जी हाँ ये इमेज है एक Real Bull की ये एक ऐसी breed है जिसको बोला जाता है Belgium Blue Bull जी हाँ दोस्तों ये एक condition होती है इस Bull में जिसके अंदर इस वज़ह से इसमें होता है Double Muscles Formation और ये बुल जो है एक बिल्कुल Body Builder की तरह दिखती है Belgium Blue Bull की जो breed होती है नॉर्मली Belgium में पाई आती है और इसे मीट के production के लिए यूस किया जाता है Thank you guys for watching this video, subscribe करे दे Fact and Zippers को, press करे bell icon को ताके ऐसी amazing video आपसे मिस ना हो सके